नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहीते चैनल INDIAN MURGI PALAN पर। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों थंबनेल देखा, टाइटल पढ़ा, हाँ दोस्तों दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है मुर्गी पालन का, लेकिन इस व्यवसाय में पिछले कुछ समय से दिक्कत आ रही है कि अचानक मुर्गी की, मुर्गियों की और चूजों की जो आंख है दोस्तों बंद हो रही है। क्या यही दिक्कत आपके भी फार्म पर आ चुकी है दोस्तों? तो घबराइए मत, इस समस्या का सॉल्यूशन हमारे पास है, जिस माध्यम से आपकी यह दिक्कत सिर्फ दो दिनों में खत्म हो जाएगी। लेकिन उससे पहले यह दिक्कत क्यों आती है, इस दिक्कत का सामना आपको क्यों करना पड़ता है, इसके बारे में सटीक जानकारी देने वाला यह वीडियो आपको समस्या की जड़ और सॉल्यूशन बताएगा। लेकिन यह सॉल्यूशन जानने के लिए वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देख लीजिए। पसंद आया तो लाइक कीजिए, किसान और मुर्गी पालक भाइयों तक पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, व्हाट्सअप group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं। दोस्तों आप सभी को मैं अपना मान चुका हूं, मानता रहूंगा। आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके लिए आपसे विनती करता हूं कि इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड पर आ जाइए, वहां पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो देख लीजिए दोस्तों, सबसे महत्वपूर्ण जानकारी क्या है कि मुर्गी पालन के व्यवसाय में संभावनाएं बहुत है, लेकिन डर लगता है कि मुर्गियों पर आने वाली बीमारी, और यह बीमारी दोस्तों कुछ-कुछ फार्म पर आ चुकी है। दोस्तों दिक्कत क्या है कि हमें लगता है कि मुर्गियों ने आंखें बंद कर ली अचानक तो मुर्गियों को माटा बीमारी हो चुकी है, लेकिन हर समय माटा बीमारी नहीं होती है दोस्तों। मुर्गियों के आंखों की तरफ देखते हुए हर लक्षण को जांच लीजिए दोस्तों, उसके बाद ही आप सॉल्यूशन कर पाओगे। तो सबसे पहली बात कि आपके फार्म पर आई हुई बीमारी अचानक आंख बंद होने की है, लेकिन क्या आपको बता है, पता है कि दो बीमारियां होती है दोस्तों जिसमें आंखें बंद होती है। पहली बीमारी का नाम है दोस्तों माटा, तो दूसरी बीमारी का नाम है दोस्तों यहां पर कोराइजा। हाँ दोस्तों, जब तक आपको इन दो बीमारियों में वहां पर जो है दोस्तों सही तरीके से परीक्षण करने को नहीं मिलेगा, आप सभी लक्षणों को जांच परख नहीं लोगे, जब तक आपको बीमारी ही नहीं समझेगी तो सॉल्यूशन आप नहीं कर पाओगे।
तो करे तो करे क्या दोस्तों? तो देखिए, सबसे पहली बात की बीमारियों को जड़ को यहाँ पर जांच ले। दोस्तों सबसे पहली बात कि आंखें बंद है। आपको पता है कि कभी-कभार माटा बीमारी में आंखें बंद हो जाती है तो कोराइजा में तो होती ही होती है। लेकिन दोस्तों एक लक्षण और एक फ़र्क है दोस्तों, जिससे कि आप इन दोनों बीमारियों में फ़र्क कर सकते हो। दोस्तों अगर आपके मुर्गियों के चोंच और आंखों के अड़ोस पड़ोस में ऊपर नीचे वहाँ पर अगर सूजन आई है और दोस्तों यह सूजन के कारणवश मुर्गियों की आंखें बंद है तो दोस्तों ये माटा बीमारी हो सकती है। दूसरे लक्षण में दोस्तों माटा बीमारी में मुर्गियों के बीट पर ज़्यादा फर्क नहीं होता है और मुर्गियों, मुर्गियां जो होती है अट्रैक्टिव दिखाई नहीं देती है। मुर्गियों के पर नीचे आने की संभावना भी होती है, लेकिन वेट लूज होना, लूज मोशन होना, ये तो समझो लक्षण सभी बीमारियों में समान है। ऐसी परिस्थितियों में अगर आप आयोडीन टिंचर लेते हुए मुर्गियों की सूजन को साफ कर ले तो उस पर आप आसानी से दोस्तों वहां पर जो मेहंदी मिलती है उसको लगा देंगे और तीन दिन में फ़र्क गिर जाएगा। तो दोस्तों ये माटा बीमारी है समझ लीजिए। लेकिन अगर आप हर दो माह में गंबोरा का वैक्सीनेशन अगर करते हो तो माटा बीमारी होने की यह संभावना बहुत ही कम हो जाती है। ऐसी परिस्थितियों में दोस्तों क्या आपके फार्म पर कोराइजा नाम की बीमारी आई है, आपको परीक्षण करना पड़ेगा। कोराइजा बीमारी में दोस्तों सूजन तो आती है, लेकिन इसमें से आपको जो है दोस्तों पतला पानी बाहर निकलता हुआ दिखाई देता है। सामान्य तौर पर यह जो होता है दोस्तों चिपचिपापन, ये पीले कलर का होता है और कभी-कभी पीला और सफ़ेद होता है। ऐसे में मुर्गियों की आंखें जो होती है वहाँ पर जम जाती है दोस्तों और खुल ही नहीं पाती है, क्योंकि वहाँ पर चिपचिपापन बहुत ज़्यादा होता है। ऐसे में दोस्तों यह एक लक्षण है कि दो इंडिकेशन करता है दोस्तों वहाँ पर कोराइजा की तरफ। और दूसरी बात, कोराइजा में दोस्तों मुर्गियों का वजन कम होना ये तो लक्षण है, लेकिन वहाँ पर मुर्गियों की जो बीट होती है वो सफ़ेद कलर की होती है। कभी कभार सफ़ेद और हरी होती है तो कभी कभार दोस्तों वहाँ पर पतली बीट होती है, कभी पीली बीट होने की संभावना भी हो सकती है। ऐसे में दोस्तों आपको कोराइजा के यह लक्षण पहचान कर पहला उपचार कर लेना है। दोस्तों बीमारी माटा हो या कोराइजा हो, अगर हमारे मुर्गियों की, मुर्गों की और चूज़ों की आंखें बंद हो रही है तो हमारा परम कर्तव्य है कि हमें उन आंखों को खोलना चाहिए। पहले आपको एक आई ड्रॉप लाना है दोस्तों। मुर्गियों की, मुर्गों की या चूज़ों की जो आंखें हैं उनको पहले साफ कर लेना है और जितना उसमें मल जमा हुआ हो उसको बाहर निकालना है। उसके बाद दोस्तों आपको हर दो घंटे के बाद ड्रॉप्स डालने हैं। ऐसा कंटिन्यूअस दो दिन करने के बाद मुर्गियों की आंखें बहुत ही अच्छे तरीके से खुल जाएगी दोस्तों, जिससे वहां पर आंखें बंद होने की समस्या का निदान हो जाएगा।
दूसरी तरफ आपको एक और उपाय करना होगा। इसमें क्या है दोस्तों, ये तो आपने आंखें खोल दी जिससे मुर्गियों को देखने को मिलेगा, वो फीड खाएगी, खाना खाएगी, पानी भी पिएगी। तो दूसरी तरफ आपको क्या करना है दोस्तों, मुर्गियों को आप जो उपाय कर रहे हो तो उसमें आपको एक काम करना होगा। ई केयर सी नाम की दवा मिलती है दोस्तों, वह दवा अगर हो आपके पास तो बहुत अच्छी बात है, ना तो आप ला कर रखिए, बारह माह इस दवा का हमें इस्तेमाल करना पड़ता है। तो दोस्तों जैसे ही सूजन दिखे, माटा की हो या दोस्तों कोराजी की, हमें कोई लेना देना नहीं, हमें डायरेक्टली एक लीटर साफ पानी लेना है, उसमें दो से तीन एम एल तक यहाँ पर कोराजे बीमारी के जो मेडिसिन है ई केयर सी, उसके बूंदे डालने दो से लेके तीन एम एल। आपके पास अगर पाँच लीटर पानी है तो उसमें आप दस से लेके बारह एम एल भी डाल सकते हो, एक आधा एम एल कम ज़्यादा होने से कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद आपको यह कोर्स कंटिन्यूअस तीन दिन तक करना है। अगर सही तरीके से तीन दिनों तक यह कोर्स आप करोगे तो सफलता आपको प्राप्त हो जाएगी, जिस माध्यम से आपके फार्म पर जो कोराइजा की बीमारी आ चुकी है वह बीमारी गायब हो जाएगी। दोस्तों कभी भी देखिए, बीमारी आना तो यहाँ पर जो है दोस्तों वायरस आएगा, वायरस जाएगा, बीमारी होगी, बीमारी जाएगी, लेकिन अगर हम सही तरीके से उसको जांच परीक्षण करते हुए मुख्य लक्षणों को जांच कर अगर उसको वहाँ पर सही तरीके से मेडिसिन देने में सफल हो गए तो दोस्तों दिक्कत का सोल्यूशन निकल ही जाएगा। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि हम बहुत ही ज़्यादा डर जाते हैं, अचानक समझता नहीं कि क्या करें, और हम दोस्तों गलत दवा का इस्तेमाल करते हैं। और देखिए मुझे कि हम मैं एक बात आपसे कहता हूँ, माटा बीमारी हो गया और कोराइजा का इलाज करके कोई फ़ायदा है? रानीखेत हो गया, माटा के वहाँ पर मेडिसिन दे के फ़ायदा नहीं दोस्तों। आपको उस बीमारी को पहचान कर ही मेडिकल मेडिसिन का इस्तेमाल करना है, ताकि सही तरीके से आप उस दवा का इस्तेमाल करके उस बीमारी को हमेशा हमेशा के लिए दूर कर पाओगे। तो इस तरीके से आगे बढ़ना आपके लिए सफलता की कुंजी है दोस्तों। और मैं क्या कहता हूं दोस्तों कि आप डरिए मत, आप थोड़ा इंतज़ार कीजिए, आप हर माह का जो शेड्यूल होता है मेडिसिन का उसे फॉलो कर दीजिए। यही सारे तरीके अगर आप अपनाओगे तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। दोस्तों सफलता आपसे ज़्यादा दूर भी नहीं रहेगी। और एक बात यहाँ पर आप जांच परख लीजिए दोस्तों कि बीमारी को डरना बीमारी को हराने से ज़्यादा वहाँ पर जो है दोस्तों आपको दिक्कत में ला, ला सकता है। इसलिए दोस्तों डटकर सामना कर दीजिए, कोई बीमारी ऐसी दुनिया में नहीं कि जो वहाँ पर दूर नहीं हो पाएगी। इसलिए दोस्तों बीमारी आने से पहले सही समय पर वैक्सीनेशन और बीमारी आने के बाद सही बीमारी को पहचान कर दवा दीजिए, आपको कोई भी दिक्कत यहाँ पर आती हुई नहीं दिखाई देगी।
तो यह था वीडियो दोस्तों की अगर आपकी मुर्गी मुर्गे और चूजों की आंखें बंद होती हो तो यह उपचार कीजिए, हर दिक्कत का सोल्यूशन निकल जाएगा दोस्तों और पहली तरह से आपका फार्म काम करना शुरू कर देगा। तो दोस्तों आपका इस वीडियो के बारे में क्या ख्याल है कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए। पसंद आया होगा वीडियो लाइक कीजिए, किसान और मुर्गी पालक भाइयों तक पहुंचाने के लिए ज़रूर शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों ऐसे एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चहीते चैनल INDIAN MURGI PALAN पर आपको मिलता रहूँगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।